नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing में आपका स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे GUJARAT GAS के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में आपको कहाँ सपोर्ट देखने को मिलेगा और कहाँ पे रेजिस्टेंस, सारा हम आपके लिए क्लियर कर देंगे। सो गाइस, वीडियो एंड तक जरूर देखेगा। सो गाइस, पहले कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात की जाए तो कंपनी के फंडामेंटल्स जो है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है गाइस। कंपनी का स्टॉक नहीं ज़्यादा ओवरबॉट जोन में और ना ही एएसएम की किसी रेड फ्लैग लिस्ट में गाइस। कंपनी की annual growth rate, profit generation, revenue growth rate, cash flow statement, income flow statement जो है सारी की सारी पॉजिटिव है गाइस। कंपनी की डेप्ट टू इक्विटी, आरओई और अर्निंग पर शेयर जो है काफ़ी अच्छे है गाइस। सो गाइस, आप देख सकते हैं GUJARAT GAS में आपको एक तगड़ी रैली देखने को मिली गाइस। कंपनी ने यहाँ से एक अच्छा खासा जो है मोमेंटम बना के दिया और आठ परसेंट के जो है रिटर्न अपने शेयर होल्डर्स को बना के दिए। सो गाइस, हमने आपको पहले भी GUJARAT GAS पे वीडियो बना के दी थी और हमने आपको कहा था कि आप जो है इस शेयर पे एक कन्विक्शन कॉल जो है ले सकते हैं गाइस, क्योंकि जो 466 था इसमें एक बहुत जो है इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल इस शेयर में बना हुआ था गाइस, और यहाँ से आप देख सकते हैं एक तगड़ा रिवर्सल इस शेयर में बना। तो गाइस, सबसे बड़ा मेन कारण इस रिवर्सल का ये था, जो GUJARAT GAS है वो एक सिटी डिस्ट्रीब्यूटर है और सिटी में अब आपको पता है सर्दियाँ आ रही है तो जो है गैस की डिमांड जो है बढ़ रही है, जिसकी वजह से गैस की डिमांड बढ़ने से कंपनियों के शेयरों में आपको एक अच्छी खासी रैली देखने को मिलेगी। जैसे आईजीएल में भी आपको तगड़ी रैली देखने को मिली और GUJARAT GAS में भी, और पूरे गैस सेक्टर में एक अच्छी खासी जो है रैली देखने को मिली। सो गाइस, हमने आपको पहले भी कहा था जो जिस तरह से रशिया जो है गैस डिमांड में कटौती ला रहा है और यूरोप में अभी आपको पता है सर्दियाँ आने वाली है। एक बार यूरोप में सर्दियाँ आई तो आपको पता है गैस की डिमांड कितनी बढ़ती है इंटरनेशनल मार्केट में। अगर और रशिया अगर जो है गैस की सप्लाई इसी तरह कम रखेगा तो इंडियन डोमेस्टिक मार्केट में भी जो है गैस के प्राइस बहुत ज़्यादा स्पाइक करेंगे, जिससे जो GUJARAT GAS और आईजीएल जैसे शेयर है इनके revenue growth rate, profit generation, PAT income और जो एबिटा है उसमें काफ़ी सुधार आएगा, जिससे जो है कंपनी की वैल्यूएशंस काफ़ी इंप्रेसिव हो जाएगी, जिससे जो है ट्रेडर इस शेयर्स पे बैट करेंगे। तो आप देख सकते हैं गाइस, ट्रेडर इस शेयर पे जो है बैट करना चालू कर चुके हैं। तो आप जो है इस शेयर्स को होल्ड कीजिए। हम हमने आपको पहले भी कहा था, हमारे हिसाब से सर्दियों में जो है जब सर्दियाँ पूरी तरह से आ जाएंगी नवंबर के बाद, नवंबर एंडिंग में, तो आप देखेंगे गैस सेक्टर में एक अच्छी खासी जो है रैली जो है बनेगी। तो मैं आपको यही सलाह दूंगा, आप जो है गैस सेक्टर पे बुलिश रहिए। गैस सेक्टर आपको आने वाले टाइम में जो है आउट परफॉर्म कर सक करके देगा गाइस। और आईजीएल और GUJARAT GAS जैसे ऐसे शेयर जो है आने वाले टाइम में आउट परफॉर्मेंस करेंगे। तो गाइस, आप लोग इन शेयरों पे जो है बुलिश रहिए, इनका एबिटा और आरएस इंडिकेटर भी बढ़िया है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद गाइस।